नमस्कार, City Post live के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। आपको पता है कि बिहार में हड़ताल चल रहा है। जी हां, डॉक्टरों की हड़ताल, जो डॉक्टर भगवान होते हैं उन्हीं की हड़ताल चल रही है। जब भगवान ही हड़ताल पर चल जाए तो लोगों की जान सांसद में तो पड़ेगी ही। बिहार के भोजपुर जिले के आरा में आज तीसरे दिन भी सदर अस्पताल में इमरजेंसी और ओपीडी सेवा पूरी तरह से ठप है। वहीं पटना में हुई आईएमए की और भाषा की बैठक में भी फैसला हो गया है कि हड़ताल अभी भी जारी रहेगी। यानी जो मरीज हैं अस्पतालों में, गरीब मरीज, क्योंकि अमीर लोग तो कहीं भी इलाज करा लेंगे, लेकिन जो गरीब हैं उनका तो आसरा केवल सरकारी अस्पताल ही है। लेकिन उन सरकारी अस्पतालों पर अभी भी हड़ताल जारी रहेगी। बिहार के सभी सरकारी अस्पतालों में ओपीडी सेवा ठप रहेगी। डॉक्टरों ने अस्पतालों के कार्य बहिष्कार का ऐलान कर दिया है। हालांकि इमरजेंसी सेवा को इससे दूर रखा गया है, लेकिन इसका कोई मतलब नहीं है। जब हड़ताल है तो इमरजेंसी सेवा को इससे दूर रखा गया है, केवल कहने भर की बात है। दरअसल इलाज बिल्कुल नहीं हो रहा है। और आरा अस्पताल में तो बहुत ही हालत खराब है। आरा में डॉक्टरों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई उधर प्रशासन ने भी कर दी है। डॉक्टरों के आवास के बाहर इश्तिहार चिपका दिया गया है, जिसमें स्पष्टीकरण मांगा गया है। स्पष्टीकरण नहीं देने पर विभाग की ओर से कार्रवाई की बात की गई है, यानी चेतावनी भी दी गई है। भोजपुर की हालत ऐसी है कि सदर अस्पताल में मरीज हलकान हो रहे हैं और जो आयुक्त हैं उन्होंने आदेश दिया है कि डॉक्टर वो उनके सामने हाजिर होकर स्पष्टीकरण दें, अपनी बात रखें। उनका कहना है कि अस्पताल गरीब मरीजों के इलाज के लिए है, नहीं कि वहाँ पर जिला प्रशासन के खिलाफ षड्यंत्र रचने के लिए। तो जाहिर है कि जो जिला प्रशासन है और डॉक्टर हैं आमने सामने हैं और सरकार बिल्कुल निकम्मी चुपचाप बैठी देख रही है तमाशा। सरकार तो दावा कर रही है कि हर जगह वैकल्पिक व्यवस्था कर दिया गया है, डॉक्टरों की तैनाती हो गई है, लेकिन सच्चाई यही है कि आरा में बहुत विकराल स्थिति बनी हुई है। कारण ये है कि केवल आरा के सरकारी अस्पतालों में ही डॉक्टरों की हड़ताल नहीं है, वहाँ के जो निजी क्लिनिक भी हैं, इमरजेंसी जहाँ इलाज होता था वो भी बंद हैं। यानी सारे निजी क्लिनिक और नर्सिंग होम बंद हो गए हैं, तो आखिर मरीज जाएगा कहाँ? पटना में भी हालत ठीक नहीं है, लेकिन डॉक्टर लगातार भोजपुर डीएम को हटाने की मांग पर अड़े हुए हैं। जाहिर है कि कहीं ना कहीं अब डॉक्टरों पर कार्रवाई के बाद हालात और गंभीर हो सकती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आए दिन डॉक्टरों के हड़ताल होते रहते हैं और डॉक्टरों का ऐसा पेशा है जिसके बिना एक घंटा एक मिनट भी काम चल नहीं सकता है। मुझे लगता है कि डॉक्टरों की हड़ताल को निश्चित रूप से गैरकानूनी घोषित कर दिया जाना चाहिए। डॉक्टर के साथ अगर अन्याय होता है तो अन्याय करने वाले के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। डॉक्टर को अगर भगवान का दर्जा दिया गया है तो डॉक्टर की जिम्मेवारी बनती है कि हर हालत में मरीजों की जान बचाए, लेकिन मरीजों की जान बचाने वाले डॉक्टर की सुरक्षा की जिम्मेवारी भी सरकार की बनती है। तो सरकार को हर हालत में डॉक्टरों की सुरक्षा सुनिश्चित करनी चाहिए। दरअसल डॉक्टरों के अनुसार डॉक्टर टी अंसारी के अलावा भाषा के अधिकारी, कार्यकारी अध्यक्ष डॉक्टर अरुण कुमार और सचिव डॉक्टर नरेश सिंह के साथ भी बदतमीजी की गई है, बदसलूकी की गई है। वो मारपीट का भी आरोप लगा रहे हैं, लेकिन मारपीट का कोई प्रमाण अभी तक सामने नहीं आया है। और उसी के बाद से डॉक्टर भड़के हुए हैं और हड़ताल पर चले गए हैं। तो आए दिन इस तरह की हड़ताल होती रहती है और मरीज मरते रहते हैं और डॉक्टर कह रहे हैं कि मरीज तो अस्पताल में आते हैं तो मरेंगे ही, यानी बीमार अस्पताल में आएगा तो अस्पताल में ही मरेगा। लेकिन ये कोई दलील नहीं हुई, क्योंकि आप हड़ताल पर रहेंगे उस दौरान जो मौतें होंगी उसके लिए जिम्मेवार आप ठहराए जाएंगे। इसलिए आपसे आग्रह है City Post Live की कि अपने काम पर लौटिए, अपने काम को ईमानदारी से करिए और साथ ही अपना विरोध भी दर्ज दर्ज कराते रहिए। लेकिन इस तरह से एक डीएम के ईगो और डॉक्टर के ईगो के कारण आम आदमी मरे, अस्पताल में मरीज इलाज के अभाव में दम तोड़े, ये ठीक नहीं है। आप सुन लीजिए क्या कह रहा है, का संगठन क्या कर रहा है, संघ क्या कर रहा है, आईएमए और भाषा के अधिकारी क्या कर रहे हैं।
उन डॉक्टरों के साथ इस तरीके से वो अमर्यादित व्यवहार करेंगे, कभी कहेंगे डॉक्टर को कहेंगे कि तो जो है डॉक्टरों की बेटी भाग जाएगी, बेट, बेटा पागल हो जाएगा, तो वैसे में उनके सामने कौन जाना चाहेगा। यही कारण है कि वहाँ पर विरोध किया गया और अगर विरोध वहाँ पर किया गया, डॉक्टर नहीं गए उन्होंने विरोध स्वरूप, तो उनको कार्रवाई की जान करनी चाहिए थी, विभाग को लिखा जाना चाहिए था। पिटाना और इस तरीके से कर लेना, तो पूरे राज्य को उन्होंने आंदोलन पर धकेल दिया है। हम नहीं चाहते हुए भी हम जो है आंदोलन करने को विवश हैं। आंदोलन तो पूरा बिहार को धकेल ही दिया है, पूरे बिहार का आउटडोर बंद है। विरोध स्वरूप इतना आक्रोश आक्रोश है डॉक्टरों में। 2000 से 2200 डॉक्टर हैं पूरे राज्य में, 700 जगहों पर इमरजेंसी चलती है। विभाग की कार्य संस्कृति यह है कि यहाँ पर अपॉइंटमेंट डॉक्टरों का नहीं हो पा रहा है, उन्हीं डॉक्टरों से काम लिया जा रहा है।
तो इनकी बात से तो साफ लग रहा है कि ये आर पार की लड़ाई लड़ने के मूड में है। जब तक डीएम के खिलाफ कार्रवाई नहीं हो जाती है तब तक ये चैन से बैठने वाले नहीं हैं, काम पर लौटने वाले नहीं हैं, और जब तक काम पर लौटेंगे नहीं तब तक लोगों की जान आफत में फंसी रहेगी। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि क्या सरकार उस डीएम के खिलाफ कार्रवाई करेगी जिस डीएम ने अस्पताल में डॉक्टरों की उपस्थिति सुनिश्चित कराने के लिए नियम बनाया। उसने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए डॉक्टरों को हाजिरी लगाने का आदेश दिया। इसमें कौन गलत बात है? आप डॉक्टर हैं, सरकारी डॉक्टर हैं, आपकी ड्यूटी का टाइम फिक्स है, फिर आप उस फिक्स टाइम में अस्पताल में क्यों नहीं आएंगे? ये तो शिकायत आम है कि डॉक्टर सरकारी नौकरी करते हैं और इलाज करते हैं अपने निजी क्लिनिक में। तो जो निजी क्लिनिक का धंधा है डॉक्टरों का, उसकी वजह से सरकारी अस्पतालों में इलाज व्यवस्था चौपट है। मुझे लगता है कि डीएम की जो कार्रवाई है उसको कहीं से भी गलत ठहराया नहीं जा सकता है। लेकिन डीएम ने जिस तरह से अपने बॉडीगार्ड को भेज करके डॉक्टरों को अस्पताल से उठवाकर अपने घर बुलवाया, उनके साथ जो नोकझोंक हुई, ये ठीक नहीं है, क्योंकि डॉक्टर भी एक गरिमामय पद है। डॉक्टर का काम बहुत महत्वपूर्ण है। आदमी महत्वपूर्ण क्यों होता है? अपने काम की वजह से, न कि कुल खानदान की वजह से। तो डॉक्टर भी बहुत महत्वपूर्ण काम कर रहे हैं, जान बचाने की जिम्मेवारी संभाल रहे हैं, तो उनके साथ किसी भी हालत में कोई अधिकारी बदतमीजी न करे, ये तो सुनिश्चित करना पड़ेगा। लेकिन डॉक्टरों की भी जिम्मेवारी बनती है कि उनके कारण किसी मरीज की जान न जाए। आगे क्या होगा, हड़ताल का और कितना असर पड़ेगा, कितने लोगों की जानें जाएंगी, सरकार क्या करेगी, जो भी लेटेस्ट खबर आएगी हम आपके लिए लेकर हाजिर होंगे। आपको ये खबर अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, लेकिन अभी अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो ज़रूर इसको कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है। हम वादा करते हैं कि सारी ताज़ा तरीन खबरें सबसे पहले आप तक लेकर आते रहेंगे। नमस्कार।